अयोध्या में ram mandir के उद्घाटन को लेकर जोर शोर से तैयारियां चल रही हैं। इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लेकर देश भर के कई गणमान्य लोग शामिल होंगे, जिनमें धार्मिक एवं आध्यात्मिक गुरुओं के साथ साथ फिल्म स्टार्स, खिलाड़ी और कई बड़े कारोबारी भी शामिल होंगे। अयोध्या के नवनिर्मित ram mandir में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के लिए चौरासी सेकंड का शुभ मुहूर्त निकाला गया है। ये शुभ समय बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को बारह बजकर उनतीस मिनट आठ सेकंड से बारह बजकर तीस मिनट बत्तीस सेकंड तक का होगा। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान राम का जन्म अभिजीत मुहूर्त, मृग शीर्ष नक्षत्र, अमृत सिद्धि योग और सर्वार्थ सिद्धि योग के संगम पर हुआ था। ये सारे शुभ योग बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को एक बार फिर से साथ होंगे। इसलिए यह अयोध्या में ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा के लिए सबसे आदर्श दिन बन जाता है। ram mandir की प्राण प्रतिष्ठा का पूरा कार्यक्रम सोलह जनवरी से शुरू होकर बाईस तक चलेगा। सोलह जनवरी को रामलला पूजन की प्रक्रिया शुरू होगी। सत्रह जनवरी को श्री विग्रह का परिसर भ्रमण और गर्भगृह का शुद्धिकरण होगा। अठारह जनवरी से इक्कीस जनवरी तक अधिवास प्रक्रिया होगी। अठारह जनवरी को सुबह और शाम जलाधिवास, सुगंध और गंधाधिवास होगा। उन्नीस जनवरी को सुबह फल अधिवास और धान्य अधिवास होगा। बीस जनवरी को सुबह पुष्प और रत्न व शाम को घृत अधिवास होगा। इक्कीस जनवरी को सुबह शर्करा, मिष्ठान और मधु अधिवास व औषधि और शय्या अधिवास होगा। बाईस जनवरी को मध्य दिवस में रामलला के विग्रह की आंखों से पट्टी हटाई जाएगी और उन्हें दर्पण दिखाया जाएगा। बारह बजकर उनतीस मिनट आठ सेकंड से बारह बजकर तीस मिनट बत्तीस सेकंड तक रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी। ram mandir का उद्घाटन भारत के लिए एक ऐतिहासिक क्षण होगा। यह मंदिर हिंदुओं की आस्था का प्रतीक है और इसका निर्माण कई वर्षों से चल रहा था। इस मंदिर के उद्घाटन से हिंदू समुदाय में खुशी की लहर है।